हेलो दोस्तों, नमस्ते, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। हम सभी ठीक है। तो अभी इवनिंग के साढ़े चार बज चुके हैं शायद, टाइम नहीं मैंने देखा था, तो बस इतना ही होगा शायद। तो यहाँ पर मैं आकृति की चोटी बना रही हूँ। सुबह बनाई थी तो छुट्टा बाल ही किए रही थी, ये खुला किए थी, लेकिन मैंने कहा गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है तो इसकी ना चोटी बना कर रखती हूँ। बट ये ना दो तीन घंटे बाँध कर रखती है चोटी, इसके बाद ना ये खुला कर लेती है, बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो मैं सोच रही थी आज मैं इसकी थोड़ा न्यू हेयर स्टाइल करूँ और उसी में बातचीत चल रही थी हमारी। तो यहाँ पर देखिए मैंने आकृति की इस तरह से हेयर स्टाइल की है। मुझसे ज़्यादा बनती तो नहीं है पर फिर भी मैंने बना दी है। और अंश लोग यहाँ पर झगड़ रहे थे, पता नहीं खेल रहे थे उसी तरह। तो यहाँ पर देखिए सब्जी ये लेकर रख गए हैं और चले गए हैं निमंत्रण में। तो ये सब्जी जो है तो मैं बिना फ्रिज के कैसे रखती हूँ हरी सब्जियों को ताज़ा, मैं आप लोगों से वही बता रही हूँ। तो यहाँ पर ये मेरा दुपट्टा है, इसे मैंने धुलकर सुखा लिया था। इसके बाद इसे मैंने गीला किया और निचोड़ लिया अच्छे से। और ये मेरी बड़ी सी डलिया है तो इसमें मैंने दुपट्टे को रख दिया है। इसके बाद टमाटर डाल दिए हैं, कद्दू, लौकी, खीरा, हरी मिर्च, नींबू, सारी चीज़ें डाल रख दूँगी। और आप लोग धुल कर भी रख सकते हैं, लेकिन ख़राब सब्जियाँ बिल्कुल भी मत रखिएगा, क्योंकि ना ख़राब सब्जियाँ सब्जियों के साथ, सही सब्जियों के साथ में भी रहेंगी ना तो वो भी ख़राब कर देंगी। इस वजह से आप सब्जियों को देख करके ही रखिएगा डलिया में। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारी सब्जियाँ रख दी हैं और गीला कपड़ा है, इसे मैं कपड़े को अच्छे से लपेट दूँगी और इसमें ना पानी देते रहेंगे, कंछा देते रहेंगे पानी का। जब ये कपड़ा सूखने लगे तो सब्जियाँ ना हमारी ऐसी हरी की हरी ही रहेंगी। बट आप बीच में देख सकते हैं कि ये ना ख़राब ना हो सब्ज़ी, कि एक दो ख़राब हो जाए तो उन्हें आप लोग हटा सक, हटा दीजिएगा, वरना सारी सब्जियाँ ख़राब हो जाएंगी। तो सब्ज़ी मेरी जो है तो मैंने रख दी है। यहाँ पर आलू प्याज है, इन्हें भी निकाल कर रख देती हूँ और कटहल अभी बनाऊँगी। यहाँ पर आकृति अपनी कोचिंग का काम कर रही हैं और कोमल भी अपना पढ़ रही है। तो मैंने कहा साथ में कटहल को भी काट करके रख देती हूँ, बट मैंने चाकू से ट्राई किया तो चाकू से मेरे से ना काटते नहीं बन रहा था, इस वजह से फिर मैंने हंसिया से ही काटा। ये देखिए, क्योंकि ना चाकू से मैं ना आलू प्याज वगैरह तो काट लेती हूँ, पर जो लौकी है, कद्दू, ये सारी चीज़ें मैं हंसिया से ही काटती हूँ, मुझसे ज़्यादा चाकू से काटते नहीं बनता है। तो मैंने ना आज तेल लगा करके कटा नहीं काटा, पानी में हाथ मतलब गीले कर कर के ही काटा, वरना तेल लगा कर काटते हैं ना तो बिल्कुल भी इसका जो कटहल का दूध होता है चिपचिपा, एक भी ना हाथों में चिपकता है ना ही थाली में। आप हंसिया में, थाली में और हाथों में तेल लगा कर काटें, बिल्कुल भी नहीं चिपकता। पर मैंने पानी लगा कर चिप काटा ना तो बहुत ज़्यादा हाथों में चिपक गया। मैंने ट्राई किया, मैंने कई लोगों को देखा है वो बिना तेल के पानी से ही काट लेते, तो मैंने वही तरीके का ट्राई किया तो मेरे हाथों में ना तो बहुत ज़्यादा चिपक गया था।
इसके बाद झाड़ू वाड़ू लगा ली, सारा काम कर लिया था। फिर मैं यहाँ खाना बनाने के लिए आ गई थी। मेरे बरामदे में लाइट जल रही है, पर उजेला नहीं उसका ज़्यादा दिखता है तो आप लोग इग्नोर करना। यहाँ पर मेरा तेल भी ख़त्म होने वाला सरसों का तो मैं किसी दिन सरसों साफ़ करूँगी, बट अभी तो है दो तीन दिन के लिए। तो यहाँ पर मैं कुकर में ही वो बना रही हूँ कटहल, क्योंकि ना कुकर में थोड़ा जल्दी बन जाता है अच्छा भी बनता है, और कढ़ाई का बनाया हुआ तो और ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। पर मैं गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी तो फिर मैंने कहा चलो कट, कटहल को कुकर में ही बनाते हैं। तो यहाँ पर कुछ खड़े मसाले निकाले मैंने, और ये देखिए कटहल को मैंने काट लिया, धुल लिया है। और यहाँ पर अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट पीसा है सिल में, पूरा मसाला तो नहीं मैंने पीसा। और ये है खड़े मसाले, जो बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जीरा और काली मिर्च थी, बस इतने ही डाले मैंने और लहसुन डाल दिया था। ये चटक गए थे, इसके बाद फिर मैंने लहसुन, अदरक, प्याज का पेस्ट डाला और ये अच्छे से इन्हें भूनेंगे। थोड़ा सा नमक डालूँगी ताकि प्याज का जो मीठापन होता है ना वो हट जाए। ये देखिए प्याज अच्छे से भुन गई, मसाले भी मैंने घोल लिए मसाले में हल्दी, मिर्ची और धनिया पाउडर, गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा सब्ज़ी मसाला लिया है। इससे ना सब्ज़ी मसाले से टेस्ट बहुत अच्छा था सब्ज़ी का। तो मसाले भी डाल दिए। देखिए कभी कभी ना मेरे कैमरे में कलर नहीं कैप्च कर पाता, कैप्चर कर पाता है। तो यहाँ पर देखिए मसाले भुन गए हैं तो नमक भी डाल देंगे स्वाद के अनुसार और इसके बाद फिर मैं कटहल डाल दूँगी और थोड़ा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए मेरा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, सपोर्ट करना और आपके साथ और सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पर मसाले भुन गए तो कटहल डाल दिया, इसे थोड़ा सा एक मिनट तक मिक्स करके पकाएंगे और इसके बाद थोड़ा सा मैं पानी दे दूँगी इसमें और इसके बाद कुकर का ढक्कन बंद करके दो तीन सीटी में ये अच्छे से पक जाएगा। और बिल्कुल भी ताज़ा कटहल था बहुत ज़्यादा, तो मुझे लगा अभी बना लेते हैं, पर ये तो है नहीं है, बच्चे हैं, मैं हूँ तो हम लोग खा लेंगे, सुबह बचेगा तो सुबह भी खा लेंगे, ऐसा कोई कुछ नहीं है। सब्ज़ी अगर बच जाती है तो मैं खा लेती हूँ और रोटियाँ भी बच जाती हैं मेरी तो वो भी खा लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सब्ज़ी मेरी बन गई है, गैस को मैंने, जैसे कि मैंने आप लोगों से कल बताया था कि हमारे यहाँ की लाइट बहुत ज़्यादा कटती है, तो सच में बहुत ज़्यादा कटती है। आप लोग देख रहे होंगे हमारे यहाँ लाइट नहीं है। और ये जो मेरे कैमरे का ही टॉर्च जल रही है तो कुकर की आपको सब्ज़ी दिखा रही हूँ। देखिए कैमरे में ना एक भी कलर नहीं फोकस कर रहा है सब्ज़ी का। और रोटियाँ भी मैंने बना ली थी, एक साइड एक साइड मेरी सब्ज़ी पक गई थी। तो अंश ना टॉर्च जला कर रख रहा था क्योंकि ना अंधेरा था तो टॉर्च जला देगा, थोड़ा उजेला हो घर में। और आकृति पूछ रही थी मम्मी आप कितनी रोटियाँ खाओगे, तो मैंने कहा दो मेरे लिए रख लो, दो अंश के लिए, दो अपने लिए। और अभी हम लोग जा रहे हैं खाना खाने के लिए, सो आप लोग भी आ जाइए खाना खाने के लिए। और अभी हम आपसे सुबह ही मिलेंगे क्योंकि ना लाइट तो है नहीं है, तो मैं ब्लॉग तो अब बना नहीं सकती हैं क्योंकि <laughs> लाइट ही नहीं है। तो चलिए सुबह ही मिलेंगे। ये देखिए हमारा खाना रात का।
अभी तो अभी हो गई नेक्स्ट डे सो आप सभी को गुड मॉर्निंग। रात में ना इतना ज़्यादा लाइट परेशान करती है कि मतलब गर्मी में नींद भी नहीं आती। सुबह टाइम ठंडक हो जाती है ना तो फिर आँख लग जाती है ना तो फिर खुलती भी नहीं है। तो सुबह ना आज मैं लेट ही उठी थी सात बजे। तो बस पानी वानी तो मैंने भर लिया, झाड़ू भी हो गया है और पोंछा भी बाहर बड़े वाले बरामदे बच्चे लेटे हैं तो वहाँ पर नहीं हो पाया और इस वाले बरामदे में अंश भर उठा है क्योंकि ना उसे कोचिंग जाना है इस वजह से तो वही वीडियो बना रहा है क्योंकि ना मेरा तो ट्राईपोड टूट गया है तो इस वजह से वही बना देता है कभी कभी तो बर्तन मेरे धुल गए थे, इसके बाद अंश नहा ना उसे कोचिंग जाना था और मैं नींबू और मतलब मुझे ना भूख जैसी लगने लगी। जब से तबीयत ख़राब हुई ना, जब से बहुत जल्दी खाली पेट रहा नहीं जाता, इस वजह से मैंने कहा चलो शरबत बना लेते हैं और इसके बाद फिर मैं खाना वाना बनाऊँगी नाश्ता। तो यहाँ पर मैं अपने लिए शरबत बना रही थी और अंश नहा रहा था। आकृति मुझे लगता है सो रही है शायद, या फिर उस साइड खेल रही होगी बच्चों के साथ। तो यहाँ पर मैं अंश से ही बातें कर रही थी। तो आप लोग भी आ जाइए मॉर्निंग में शरबत पीने के लिए। वैसे तो नींबू पानी ज़्यादातर फ़ायदा करता है, पर मुझे ना मीठी चीज़ ज़्यादा पसंद है, इस वजह से मैं ना शरबत पी रही थी। तो शरबत पीने के बाद यहाँ पर देखिए अंश ना टप में बैठ कर नहा रहा था, तो इस वजह से मैं इससे बातें कर रही थी कि टप टूट जाएगा, बोल रहा था नहीं टूटेगा। तो फिर मैंने ऐसे थोड़ा सा वीडियो बनाया तो इसका तो ये बोल रहा था मेरा वीडियो मत डालना, पर मैंने ना उसके मतलब चोरी से डाल दिया है। जब ये देखेगा ना तो डांटेगा मुझे, बोल बोलेगा मैंने कहा था तब भी डाल दिया वीडियो। तो अभी आ गई हूँ मैं कमरे में। सो यहाँ पर मुझे ये बेडशीट चेंज करनी है और यहाँ इसका कमरे का और बाहर वाले बरामदे का झाड़ू पोछा करना है। तो मैंने कहा चलिए पहले इसकी सफाई करती है। तो आज इसकी बेडशीट चेंज करनी है क्योंकि ना पाँच छः दिन हो गए इसे बिछाए हुए, तो बस इस बेडशीट को मैंने हटा दिया है, बिस्तर को अच्छे से झाड़ दिया था। इसके बाद फिर मैंने ये दूसरी वाली बेडशीट बिछा दी है और उस गर्मियों में ना सबसे ज़्यादा कॉटन की बेडशीट में ही लेटने में अच्छा लगता है, चादर बिछाओ कॉटन की तो ही अच्छा लगता है क्योंकि ना जो मतलब जो टेरी काट की होती है ना उसमें लेटो ना तो बहुत ज़्यादा गर्माती है, इस वजह से ये जो कॉटन की होती है ना ये लेटने में ठंड ठंडक देती है। तो गर्मियों में कॉटन की ही बेडशीट अच्छी होती है बिछाने में। तो मैं ना मेरे पास ना तीन चार हैं तो मैं बिछाती रहती हूँ इन्हीं को और मुझे कॉटन की बेडशीट अच्छी भी लगती है। बस मैंने वहाँ पर बेडशीट वगैरह जो है तो बिछा दी है और जो गंदे कपड़े थे उन्हें निकाल दिया है। और ये हाथ में लिए जा रही थी ना, ये इनकी चप्पल है यहीं पर रखी थी तो इन्हें उठाकर मैंने बाहर रख दिया है। बस रूम में झाड़ू लगा दी है, अंदर से मैं पूरा झाड़ू लगा कर के आई थी, बस यहीं का बचा है तो यहीं पर झाड़ू लगा कर यहीं पर कचरा भर लूँगी क्योंकि ना बाहर वाले बरामदे में तो वैसे भी झाड़ू लगा ही है, बस पोंछा बस करना उसमें। और जब रूम रह जाता है मेरा तो बस बाहर वाला बरामदा ही मैं छोड़ देती हूँ क्योंकि ना कमरे में और बरामदे में साथ में ही पोंछा कर देती हूँ। अभी बच्चे कोचिंग नहीं गए हैं क्योंकि ना अंश अभी तैयार हो रहा है।
तो ये लोग जा रहे हैं दोनों लोग कोचिंग और आकृति तो रो रही है क्योंकि ना इसकी आदत ही है सुबह से रोने की। तो बस ये कोचिंग का नाम लो तो ये रोने लगती है।
तो गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो हम सभी ठीक हैं। तो अभी ना मॉर्निंग के आठ बज चुके हैं और बच्चे मेरे चले गए हैं कोचिंग और मैं सॉरी अभी मैं जा रही हूँ नहाने के लिए क्योंकि ना मेरा झाड़ू पोछा सारा काम हो चुका है तो मैं अभी जा कर के नहाऊंगी। और आज दिन है बुधवार और डेट है चौबीस मई। सो आप सभी कैसे हैं मुझे कमेंट में बताइएगा। हम तो ठीक हैं। और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, सपोर्ट करना।
ये देखिए बर्फ़ का गोला जो अंश लेकर आया और ये वाली ना, ये पट्टी ना बहुत ज़्यादा खराब गंदी हो जाती है बच्चों के हाथ लगाने से देखिए। तो ये अंश लेकर आया अपने लिए, मेरे लिए, आकृति के लिए। किसी ने दिलाया है मुझे पता नहीं है। सो आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए।
तो मैं यहीं पर बर्फ़ का गोला खा रही थी पंखे के नीचे बैठ कर और आज आकृति ने ना सुबह नहाया नहीं था कोचिंग से जाने के पहले तो अभी ये नहा कर आई है। तो इसकी आंखों में ना यहाँ पर देखिए कितने ज़्यादा बाल हैं माथे पे रखे हुए हैं। तो मैं आप लोग ने बाल हटाए हाथों से क्योंकि ना आंखों में आ रहे हैं और बोल रही थी मैंने मैंने बोला इससे कि बाल कटवा लो तो ये बोल रही नहीं कटवाने हैं, लेकिन काफ़ी बड़े बाल हैं और गर्मी भी हो रही है, देखते कटवाएंगे तो ठीक है। तो आज का मेरा वीडियो यहीं तक है, अगर आप सभी को पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कल मिलते हैं, बाय, अपना ध्यान रखिए।